Scratch में कई सारे एक्सटेंशंस हैं जो हमें यहाँ बॉटम लेफ़्ट का अगर ये बटन दबाते हैं तब हमें मिलते हैं। इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम दो एक्सटेंशंस को यूज़ करेंगे, एक म्यूज़िक और एक Video Sensing. तो अगर मैं म्यूज़िक extension में जाके इसे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर ये म्यूज़िक का सेक्शन आ गया और इसके प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स हमें यहाँ मिल गए। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो ड्रम की साउंड है, अगर और इसी को ड्रॉप डाउन में यहाँ पे बहुत सारी और जो साउंड्स हैं वो हमारे को म्यूज़िक के extension में मिलती हैं। प्लस इन्हीं को हम फर्दर एडजस्ट कर सकते हैं, इनकी टेम्पो या ड्यूरेशन एट्सेट्रा। इसी तरीके से अगर हम वापस जाते हैं तो हमारे को एक बहुत पावरफुल और बहुत इंटरेस्टिंग extension मिलता है Video Sensing का, जो कि वेबकैम या फिर आपके लैपटॉप या पीसी या मोबाइल वगैरह पे लगा जो जो फ़ोन का कैमरा है उसके थ्रू मोशन डिटेक्ट करता है। तो जैसे ही मैं मोशन डिटेक्शन का ये लेकर आता हूँ तो यहाँ स्क्रीन में ये मेरे लैपटॉप के में जो कैमरा लगा हुआ है उससे ये मुझे कैप्चर कर रहा है। ये extension क्या कर रहा है कि जो भी मैं जो भी मोशन स्क्रीन में होगा ये उसको डिटेक्ट करता है। सो फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ से ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक लेके आता हूँ, when video motion is greater than ten और वीडियो मोशन की इंटेंसिटी वन से लेके हंड्रेड तक हो सकती है। तो फॉर एग्जांपल अगर मैं इसको थोड़ा हाई सेटअप कर देता हूँ, मे बी फोर्टी, और फिर मैं जाके साउंड्स में आ, कहता हूँ कि स्टार्ट साउंड मियाओ, तो अब जब मैं तो ये मोशन डिटेक्ट कर रहा है और हमने कहा है कि इंटेंसिटी 40 से ज़्यादा की होनी चाहिए। तो इवन ये इस वक्त जो मैं बोल रहा हूँ तो ये मेरे मुंह का मोशन डिटेक्ट कर रहा है। आप इस extension की पावर समझ सकते हैं कि हम बहुत interesting interactive games बना सकते हैं, क्योंकि ये extension हमें क्या अलाउ करता है कि sprites को हम रियल वर्ल्ड से इंटरेक्शन करा रहे हैं कि यहाँ पर ये मेरा रियल वर्ल्ड का एक्शन जो मैं कर रहा हूँ कैमरा से, कैमरा जो मोशन डिटेक्ट कर रहा है उसके बेसिस पे कुछ हो रहा है। और साउंड ही नहीं, कोई भी programming block basically motion detection से ट्रिगर होगा। सो फॉर एग्जांपल अगर मैं मोशन में जाके मूव टेन स्टेप्स कहता हूँ तो मैं इस किस्म का गेम बना सकता हूँ जहाँ पर कि मैं interact कर रहा हूँ।
कि मेरे हाथ का मूवमेंट से स्प्राइट जो है वो चल रहा है। तो ये जो है ये बहुत ही पावरफुल और बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें बना सकते हैं हम इस वीडियो सेंसिंग extension को यूज़ करके। फॉर एग्जांपल यहाँ पर एक ये मैंने गेम बनाया है जो मैंने पहले बनाया है, तो ये मेरी लाइव रिकॉर्डिंग नहीं है। जो ये स्प्राइट है पैरट का, ये मेरे हाथ से interact कर रहा है और ये अदरवाइज़ नीचे गिरता जाएगा, हमने ऐसा प्रोग्राम लिखा है, और केवल जब मोशन एक सर्टन इंटेंसिटी से ऊपर होगा तब ये वाई एक्सिस में ऊपर जाएगा। तो हमने इस किस्म का ये इंटरैक्टिव गेम बनाया है जो कि फिज़िकल वर्ल्ड से इंटरेक्शन कर रहा है। इसी तरीके से इस प्रोग्राम में हमने एक ये ड्रम किट बनाया है और हम ड्रम किट को अपने रियल वर्ल्ड मोशन से कंट्रोल कर रहे हैं। तो हम यहाँ पर पहले Drums वाला जो प्रोग्राम है उसको बनाना सीखते हैं। तो उसके लिए मैं sprites में जा रहा हूँ और यहाँ पर Drums को सर्च कर रहा हूँ और इस ड्रम किट का स्प्राइट लेकर आ रहा हूँ और मैं ये कैट का स्प्राइट डिलीट कर देता हूँ। ड्रम किट का साइज़ थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, मे बी 200। और अब हम इसको प्रोग्राम करते हैं Video Sensing के थ्रू। तो इसके लिए पहले मैं दो ड्रम स्टिक्स बनाता हूँ जो कि मैं पेंट करूँगा। तो ये हमने ड्रम स्टिक एक पेंट करी और इसको हम पोजीशन कर सकते हैं ऐसे कि जब हम प्ले करें तो हम मोशन ऐसा कुछ बनाएंगे कि वो जब नीचे आए आएगी तब साउंड उसकी बजेगी। और इसी को हम डुप्लीकेट करके दूसरी तरफ की भी बना सकते हैं। तो हम प्रोग्राम क्या करेंगे कि हम एक प्रोग्राम तो ये लिखेंगे कि y की वैल्यू में चेंज हो, यानी y axis में, और आ, किसी से ट्रिगर हो कि ये जब ये नीचे आए y axis में और जो कि मोशन से मोशन डिटेक्शन से ये interact करे, और जब नीचे आए तो साउंड प्रोड्यूस हो। तो अब हम इस स्प्राइट वन की प्रोग्रामिंग करते हैं Video Sensing बेस्ड। तो हम Video Sensing पर जाते हैं और हम हमने अभी पहले देखा था कि when video when video motion is greater than ten, तो ये जेनेरिक था कि पूरे स्टेज में कहीं पर भी मोशन हो अगर उसकी इंटेंसिटी टेन से ज़्यादा हो तो कुछ करना। पर अब हमारे पास इस ब्लॉक में और भी इंटरेस्टिंग ब्लॉक्स हैं। तो एक और ब्लॉक जो है वो है कि अगर वीडियो मोशन जो है वो स्प्राइट पे या स्टेज पर, तो हम ये स्पेसिफिक प्रोग्राम कर सकते हैं कि पूरे स्टेज में कहीं भी मोशन डिटेक्ट करना कि स्पेसिफिकली स्प्राइट पे अगर मोशन हो तो उसको डिटेक्ट करना। तो हम यहाँ कह रहे हैं स्प्राइट पे अगर मोशन डिटेक्ट हो तो क्या करना, हम मोशन में जाके, हम इवेंट्स पे जाके कह रहे हैं कि when green flag is clicked तो जो हमारी स्प्राइट है वो इस पोजीशन पर हो और इस डायरेक्शन पर हो। तो हम उसके लिए मोशन में जाके कह रहे हैं कि यहाँ पर एक्स और वाई की वैल्यू थी x minus one zero three, Y forty nine. तो हम एक्स और वाई की ये वैल्यू ला रहे हैं कि जितनी बार ग्रीन फ्लैग प्रेस हो उतनी बार इस पोजीशन पे आना and point in direction, direction हमारी क्या है 58, तो हम इसको 58 कर देते हैं। उसके बाद हम कह रहे हैं कि हमारे को ये कंडीशन डिटेक्ट करनी है कि when video motion is more than, हमने कहा था कि मोशन की इंटेंसिटी 1 से लेके 100 तक हो सकती है, तो जो भी हम डालना चाहें, तो हम ऑपरेटर्स में आके यहाँ कह रहे हैं ग्रेटर देन का ऑपरेटर लाके कि अगर इस स्प्राइट पर मोशन, जो वीडियो मोशन डिटेक्ट हो वो मोर देन 50 हो तो कुछ करना, और क्या करना, हम कहेंगे कि इसको नीचे लाना और एक साउंड बजाना। तो हमारे को नीचे लाने के लिए हम मोशन में जाके कह रहे हैं कि इसको हमें वाई एक्सिस पे नीचे लाना है, तो हम कह रहे हैं कि change Y by let's say minus twelve, और हम करना क्या चाहते हैं कि ये हम मोशन हो, मोशन डिटेक्ट हो तो ये नीचे जाए, और नीचे जाए तो आवाज़, अ, अ, जो ड्रम है वो साउंड करे, और उसके बाद अपने आप वापस इस पोजीशन पे आ जाए। वेट डाल देते हैं। उसके बाद हम कह रहे हैं कि जो पोजीशन है वो माइनस ट्वेल्व करके पॉइंट टू सेकेंड्स वेट करके हम म्यूज़िक पे जाके कह रहे हैं play the drum sound for point two five beat, and उसके बाद हम इसको चाहते हैं कि जो ड्रम स्टिक है वो वापस अपनी पोजीशन पे आ जाए, तो हम कह रहे हैं वापस चेंज, uh, वाई बाय प्लस ट्वेल्व। तो यहाँ पर क्या होगा कि जब मोशन डिटेक्ट होगा, मोशन मोर देन 50 की इंटेंसिटी का होगा, तो पहले <clears throat> ये जो स-, हमारी ड्रम स्टिक है ये माइनस ट्वेल्व आएगी, फिर ड्रम की साउंड प्ले करेगी और फिर प्लस ट्वेल्व वापस अपनी पोजीशन पे आ जाएगी। अब इन सबको हमारे को, हमें कंडीशन चेक करनी है और हमारे को इसको एक फॉर एवर लूप में डालना है, तो हम कंट्रोल में जाके फॉर एवर एक लूप ला रहे हैं और हमारे को कंडीशन हम, अ, जो चेक कर रहे हैं वो हम कह रहे हैं कि फॉर एग्जांपल हम कह सकते हैं wait until this condition is met and if it is true execute these lines. Test करके देखते हैं। तो ये ये प्रोग्राम हमारा बढ़िया चल रहा है। अब हम चाहते ये हैं कि और ये जो हम मोशन डिटेक्ट कर रहे हैं, ये एक्चुअली अगर मैं अपना सर भी हिलाऊंगा इस स्प्राइट पर, एज लॉन्ग एज उस स्प्राइट पे कहीं से भी मोशन हो रहा है तो मोशन डिटेक्ट होगा अगर उसकी इंटेंसिटी मोर देन 50 है, और वो उसके बाद जो भी उसके अंदर हमने कमांड्स प्रोग्राम करी हैं वो एग्जीक्यूट हो जाएंगी। तो इसी को हम डुप्लीकेट कर सकते हैं इस स्प्राइट के लिए। तो इस स्प्राइट में डुप्लीकेट करने के लिए हम इसको ला के यहाँ पे कॉपी कर देते हैं। तो हम स्प्राइट 2 पे जा रहे हैं। तो अब स्प्राइट 2 के साथ जो हमें डिफरेंस करना है वो ये कि इसकी, इसकी जो वैल्यू है, एक्स वाई वैल्यू है, ये डिफरेंट होगी। तो हम इसको ठीक कर लेते हैं। तो हमारे पास अगर हम यहाँ से प्रोग्राम शुरू करना चाहते हैं तो, और मे बी थोड़ी पोजीशन भी इसकी थोड़ी सी चेंज करते हैं। आ, तो ये जो हमारी एक्स एंड वाई की वैल्यू आ रही है, ये आ रही है कि 8253। तो हम यहाँ चेंज कर देते हैं 8253 और डायरेक्शन आ रही है 43, तो यहाँ हम डायरेक्शन कर देते हैं 43, बाकी सब सेम रहेगा। तो इसको अगर अब हम टेस्ट करके देखें तो हम अगर इस स्प्राइट पे मोशन कर रहे हैं तो ये चलती है। तो ये आपका एक सिंपल प्रोग्राम बन गया जहाँ पर कि जो sprites हैं वो रियल वर्ल्ड से interact कर रही हैं, और रियल वर्ल्ड में अगर कैमरा जो है वो मोशन डिटेक्ट करता है तो वो sprites जो हैं उसमें एग्जीक्यूट, जो भी कमांड होगी वो एग्जीक्यूट हो जाएगी।